Hello everyone, welcome to Swa Education. देखो आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं Food Fortification के बारे में, और यहाँ पर Food Fortification में हम ये समझेंगे कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। आपने Food Fortification इसके पहले भी पढ़ा होगा, बट यहाँ पर आपको बस ये चीज़ समझनी है कि यहाँ पर क्वेश्चंस कहाँ से बन सकते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बेसिकली जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो यहीं से पूछे जाते हैं कि जो Food Fortification के टाइम पे जो सिलेक्शन ऑफ फूड होता है वो क्या होना चाहिए, ठीक है। सिलेक्शन ऑफ फूड का मतलब ये है कि अगर हमें Micronutrients है, सपोज मान लेते हैं कि वो विटामिन ए है या विटामिन डी है, और उसके बाद में अगर हम मिनरल्स की बात करते हैं, ठीक है, तो उसमें मिनरल्स जैसे आयोडीन हो गया, आयरन हो गया, अगर इनको न्यूट्रिएंट्स में क्या करना है, अगर इनका फोर्टिफिकेशन करना है, लोगों की डाइट में इसको शामिल करना है, तो हम कौन सा फूड यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, तो ये सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ से हमें क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो ये बात I hope यहाँ पर आपको समझ में आ गई होगी। दूसरे क्वेश्चंस यहाँ पर ये बनते हैं कि कौन से फूड में अगर हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं तो उसका अमाउंट क्या होता है, तो अमाउंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो अमाउंट से क्वेश्चंस हमें देखने को यहाँ पर मिल जाते हैं, ठीक है। तो Food Fortification को समझने से पहले देखो यहाँ पर ये जो स्लाइड है, यहाँ पर भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं, यहाँ से क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो सबसे पहले इसको देख लेते हैं, उसके बाद में हम यहाँ पर सारी चीज़ों को एकदम स्टेप बाय स्टेप कवर करने वाले हैं। सबसे पहला यहाँ पर देखो आपको एक क्या दिख रहा है, एक लोगो दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपको एक लोगो दिख रहा है, ये लोगो क्या है, ये फोर्टिफाइड फूड का लोगो है। अगर आप मार्केट में जाते हो, कोई भी फूड परचेज करते हो, उसके ऊपर अगर आपको ये ब्लू कलर का एफ लोगो दिखता है, यानी इसका मतलब ये है कि वो जो फूड है वो फोर्टिफाइड है, ठीक है। तो यहाँ पर ये लोगो, इसे क्वेश्चंस ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं, तो ये बहुत बेसिक है। तो इसमें आपको क्या देखना है, कभी-कभी ये लोगो नहीं देता है पेपर में, आपसे यहाँ पर ये पूछता है कि जैसे कि ये एक एफ सिम होता है, एफ लेटर यहाँ पर देखने को मिलेगा, साथ में यहाँ पर प्लस रिंग आपको देखने को मिलेगा, वो भी आपको पता होना चाहिए किस साइड में है, लेफ्ट साइड में है या राइट साइड में है। साथ में यहाँ पर ये क्या दिखता है आपको, एक हाफ सर्किल दिखता है, उसके बाद में यहाँ पर ये आपको बॉक्स के अंदर देखने को मिलता है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद में यहाँ पर ये एक, एक टैगलाइन है, संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन, ये fssai के द्वारा दी गई एक टैगलाइन है। तो ये भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको याद रखना है। ये कुछ बेसिक चीजें हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर एक इमेज दिख रही है, ठीक है। तो अगर फोर्टिफिकेशन करेंगे, अगर फोर्टिफिकेशन हम करते हैं तो उसके क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं। अभी इसके बाद में हम आगे ये देखेंगे कि इतनी ज़्यादा ज़रूरत क्या पड़ी Food Fortification की। देखो सबसे पहली बात तो यहाँ पर यह है कि अगर हम फोर्टिफाइड फूड अगर हम फोर्टिफाइड फूड लेते हैं तो उससे बहुत सारी जो भी डिजीज़ होती हैं वो हमें यहाँ पर देखने को नहीं मिलती हैं, यानी कि हम उनको एलिमिनेट कर सकते हैं। होता क्या है कि अगर हम बात करते हैं माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की, सबसे पहली बात यहाँ पर हम माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को ऐड कर रहे हैं, तो ये जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं हमारी बॉडी को बहुत कम अमाउंट में इनकी ज़रूरत होती है, बट अगर इनकी डिफिशियंसी हो जाती है तो हमारी बॉडी में यहाँ पर बहुत बड़ा चेंज देखने को मिलता है। कहने को तो ये माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं, बट अगर इनकी डिफिशियंसी हो जाए तो हमारी बॉडी में एक मैक्रो चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं, यानी कि बड़े लेवल पे चेंजेस देखने को मिलते हैं, वो कभी-कभी जाकर के बहुत ज़्यादा सीवियर भी हो जाते हैं। तो एक माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हमारी लाइफ के लिए, हमारी हेल्थ के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, ये चीज़ें अभी आगे हम देखेंगे। सबसे पहली बात यहाँ पर अगर है तो ग्रोथ डेवलपमेंट हमें देखने को मिलता है अगर प्रॉपर मैनर में न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल हैं तो। Food Fortification कोई ऐसा नहीं है कि बहुत ज़रूरी है, बट कुछ वजह है जिसकी वजह से हमें Food Fortification करना पड़ता है। ग्रोथ डेवलपमेंट होता है अगर प्रॉपर मैनर में न्यूट्रिएंट्स हमारी फूड में इन्वॉल्व हैं। हेल्दी स्किन हमें देखने को मिलती है, ठीक है। इसके साथ ही साथ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो बोन है वो काफ़ी स्ट्रांग होती है अगर न्यूट्रिएंट्स की कमी नहीं है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर बेटर आई साइट हमें देखने को मिलता है और उसके बाद में यहाँ पर इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। बट आज के टाइम पे अगर हम बात करते हैं, कुछ ऐसे विटामिन्स या फिर मिनरल्स होते हैं जो नॉर्मल हम लाइफ स्टाइल जीते हैं, फूड वगैरह कंज्यूम करते हैं, वो हमें आसानी से नहीं मिल पाता है। स्पेशली अगर हम बात करें विटामिन बी ट्वेल्व की, तो आप देखोगे कि वो हमें वेजिटेबल्स से भी नहीं मिलता इतनी आसानी से। तो क्या होता है कि जनरली जो भी हम अपनी डाइट में जो एक शाकाहारी भोजन जो हम ले रहे हैं तो वहाँ पर चीज़ें, वो सारी चीज़ें हमें नहीं मिल पाती हैं और उसी की वजह से हर एक आज आपके आज के टाइम आप देखोगे कि कोई भी ऐसा नहीं है जिसके पास में हम ये कह सकते हैं कि उसको हंड्रेड परसेंट जो न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट होता है डेली इनटेक वो उसको मिल जाता है। नहीं मिलता है, अगर वो बहुत ज़्यादा ध्यान देता है, अपनी डाइट को प्रॉपर मैनर में लेता है, तब जाकर के वो सारी चीज़ों को फुलफिल कर पाता है। तो इन्हीं सारी चीज़ों को देखते हुए कि गवर्नमेंट ने ये सोचा कि कुछ ऐसे स्टेपल फूड को टारगेट किया जाए तो जो हम अपनी डेली लाइफ में कंज्यूम करते हैं। स्टेपल फूड क्या, एक लार्ज मास पॉपुलेशन जिनको कंज्यूम करती है, जैसे कि सॉल्ट की अगर बात करें तो यहाँ पर सॉल्ट जो है वो यूज़ होता है, हर एक घर में यूज़ होता है। अगर हम वीट और वीट फ्लोर की बात करें तो वो भी यूज़ होता है, ठीक है। उसके बाद में अगर हम मिल्क की बात करते हैं तो वो भी सभी लोग कंज्यूम करते हैं पूरे कंट्री में अगर हम बात करें। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर ऑयल भी सभी लोग कंज्यूम करते हैं, राइस तो बहुत ज़्यादा अमाउंट में होता ही होता है पूरी कंट्री में। तो एक मास पॉपुलेशन इसको कंज्यूम करती है, तो इस वजह से इनको सेलेक्ट किया गया फोर्टिफिकेशन के लिए। तो I hope आपको ये बात समझ में आई। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है, साल्ट है, वीट है, और उसके बाद में देखोगे राइस हो गया, ऑयल हो गया, मिल्क हो गया। तो ये कुछ पांच स्टेपल फूड हैं जिनको यहाँ पर फोर्टिफिकेशन के लिए यूज किया गया। तो सिलेक्शन ऑफ फूड बहुत इंपॉर्टेंट होता है फोर्टिफिकेशन करने से पहले। अब सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या होते हैं, किन पैरामीटर के बेसिस पे इनको सेलेक्ट किया जाता है, वो अभी हम आगे यहाँ पर देखेंगे। तो I hope आपको इतनी चीज जो है वो समझ में आ गई। अब वो तो हमने बेसिक समझा।
देखो Food Fortification को लेकर के डब्ल्यू एच ओ क्या कहता है, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इसके बारे में क्या कहता है। और अगर हम फोर्टिफिकेशन के बारे में देखें तो डब्ल्यू एच ओ यहाँ पर बोलता है, डब्ल्यू एच ओ ने क्या डिफाइन किया है इसको लेकर के कि जो Food Fortification है एज द प्रोसेस, ये क्या इसको डिफाइन किया है, एक प्रोसेस, एज आ एक प्रोसेस डिफाइन किया है जिसमें हम क्या करते हैं, nutrients are added to food. यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, न्यूट्रिएंट्स को ऐड कर रहे हैं फूड में इन रिलेटिवली स्मॉल क्वांटिटीज। बहुत स्मॉल क्वांटिटी में हम ऐड करते हैं, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा अमाउंट में हम ऐड करते हैं, बहुत स्मॉल क्वांटिटी में हम ऐड करते हैं टू मेंटेन और improve the quality of diet. जो हमारी डेली डाइट होती है, ठीक है, डेली जो भी हम खाते हैं, जो भी हमारी डाइट होती है, उसको मेंटेन करने के लिए और उसको इम्प्रूव करने के लिए यहाँ पर ये प्रोसेस यूज़ किया जाता है जिसको हम फोर्टिफिकेशन बोलते हैं। और इसमें हम न्यूट्रिएंट्स को स्मॉल अमाउंट में फूड में ऐड करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये सबसे पहले देखा जाता है कि लार्ज कम्युनिटी और पॉपुलेशन उसको कंज्यूम करती है, ठीक है, तो इस वजह से हम ये कोशिश करते हैं। अब यहाँ पर ये भी है कि अगर हम किसी ऐसे आर्टिकल ऑफ फूड को अगर हम लें जिसमें हम फोर्टिफिकेशन करें, हो सकता है कि साउथ रीजन में उसको कंज्यूम किया जाता हो बट नॉर्थ रीजन में ना किया जाता हो। नॉर्थ रीजन में भी अगर हम देखते हैं कि कुछ कम्युनिटी है जो वहाँ पर उसको कंज्यूम करती है बट सभी लोग नहीं करते, तो उससे जो हमारी गवर्नमेंट है उसका पर्पस वहाँ पर सॉल्व नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी गवर्नमेंट है, हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, देखो क्या होता है कि गवर्नमेंट कभी भी कोई पॉलिसी बनाए या कुछ भी बनाती है, उनका जो बनाने का इंटेंशन होता है वो कभी गलत नहीं होता है। गवर्नमेंट कितनी भी खराब हो, ठीक है, गवर्नमेंट कितनी भी खराब हो, कोई भी गवर्नमेंट हो, वो वहाँ पर यही सोच के बनाती है कि जो हमारे कंट्री में जो एकदम पुअर लेवल पे जो पॉपुलेशन है, ठीक है, जो विलेज में रहते हैं, जो भी जो इतने अच्छे से पढ़े लिखे नहीं है, जो एजुकेटेड नहीं है, उनको ध्यान में ना रखते हुए, मतलब जो एजुकेटेड नहीं है उनको ध्यान में रखते हुए, एक एलाइट क्लास को ध्यान में ना रखते हुए कि पूरा का पूरा जो कंट्री है उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। कोई भी स्कीम हो जिससे उनको यहाँ पर बेनिफिट मिल पाए, क्योंकि कंट्री तो तभी आगे बढ़ेगा ना। तो अब बाकी जो एक आप देखोगे जो मिडिल क्लास से अबव जो एक क्लास है उनके पास में तो सारी चीज़ें इजीली अवेलेबल है, उनका एजुकेशन जो है वो भी काफ़ी अच्छा है, ऑलरेडी पहले से अच्छा है, तो आगे की जनरेशन भी काफ़ी अच्छी होगी, तो उनके केस में ऐसी चीज़ें हमें देखने को नहीं मिलती हैं, ठीक है। बट यहाँ पर अगर हम एक लार्ज पॉपुलेशन की बात करें, जो यहाँ पर आप देखोगे कि विलेज वगैरह में रहती है, उनको ये सारी चीज़ें नहीं पता होती हैं कि ये न्यूट्रिशन क्या होता है और फोर्टिफिकेशन क्या होता है, कौन सा फूड हमें कंज्यूम करना चाहिए। तो उस वजह से गवर्नमेंट इन सारी चीज़ों को टारगेट करती है, जिससे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के थ्रू हो गया, ठीक है। तो आप जानते होंगे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या होता है, जो राशन की शॉप वगैरह होती है वहाँ पर जो राइस वगैरह होता है उसको फोर्टिफाई करके गवर्नमेंट पहुँचा देती है, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें जो हैं वो अवेलेबल कराई जाती हैं जिससे सब तक यहाँ तक पहुँच सकें।
उसके बाद में Food Fortification क्या है, एक generally recognised as being the most efficient. अब Food Fortification ही क्यों, और भी मेथड हो सकते हैं, और कुछ भी हो सकता था कि सबको किसी अदर तरीके से हम ये भी बोल सकते थे कि जो बता देते थे कि ये माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं, इनको आप मार्केट से बहुत कम अमाउंट्स में इनकी टैबलेट्स वगैरह या कुछ भी आप कंज्यूम कर सकते हो, तो क्या होता है कि वो इतना इफेक्टिव नहीं होता है। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर देखी गई। फिर उसके बाद में देखा गया कि डेली डाइट, अब न्यूट्रिशन ऐसा नहीं है कि हमने आज आज अगर हम हमारी जो विटामिन डी या विटामिन ए की जो रिक्वायरमेंट थी पूरी हो गई, कल हमको दोबारा से नहीं जरूरत पड़ेगी, आपको डेली वो चाहिए। डेली हमें न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है बॉडी को फंक्शन करने के लिए, तो डेली सारी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना किसी डिफरेंट तरीके से काफ़ी मुश्किल होगा। बट अगर हम ये चीज़ यहाँ पर ध्यान दें कि डेली जो फूड हम कंज्यूम करते हैं, स्टेपल फूड अगर हम कंज्यूम करते हैं, तो अगर उसमें ही अगर हम ऐड कर दें तो यहाँ पर ये जो मेथड है ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव हो जाएगा। तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि ये मोस्ट इफिशियंट है, ठीक है, साथ ही साथ यहाँ पर ये मोस्ट कॉस्ट इफेक्टिव मेजर्स है फॉर एलिमिनेटिंग Micronutrient Deficiencies. जो माइक्रोन्यूट्रिएंट डिफिशियंसी होती है उसको एलिमिनेट करने के लिए, कम करने के लिए ये एक सबसे बेटर ऑप्शन हो सकता है। तो इस वजह से हम यहाँ पर क्या करते हैं, Food Fortification का यूज करते हैं। साथ में ये भी लिखा गया है कि has been successfully used as tool to fight these deficiencies in many developed countries. अब मैनी डेवलप्ड कंट्रीज जो है वो उन्होंने ऑलरेडी इसको यूज किया। सबसे बड़ा एग्जांपल अगर हम यहाँ पर लेते हैं, देखो यूएसए का लेते हैं। यहाँ पर क्या होता है कि पेलाग्रा जो डिजीज है उसके बारे में भी हम आगे देखेंगे। पेलाग्रा क्या है, तो उसको दूर करने के लिए वहां की गवर्नमेंट ने क्या किया, ब्रेड में न्यूट्रिएंट्स को ऐड कर दिया और उन्होंने सक्सेसफुली पेलाग्रा को वहां पर खत्म किया। तो ऐसी काफी सक्सेस स्टोरीज हमें देखने को मिल जाती, तो काफी हमारे पास में रेफरेंसेस भी अवेलेबल हैं और काफी सारी स्टडीज भी अवेलेबल हैं, जिसके बेसिस पे Food Fortification देखने में हम ये कह सकते हैं कि ये एक मोस्ट कॉस्ट इफेक्टिव एक प्रोसेस हो सकता है, मोस्ट इफिशियंट प्रोसेस हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरी बात सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट आती है, अगर हमारी कंट्री में Food Fortification को लेकर के बात आएगी तो गवर्नमेंट तो करती करती है, बट यहाँ पर एक सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन आता है FSSAI, Food Safety and Standard Authority of India. तो ये इसके लिए क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। और FSSAI यहाँ पर क्या करता है, FSSAI की सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, वो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि इसको लेकर के पूरी कंट्री में अवेयरनेस फैलाना, अवेयरनेस फैलाना। अब यहाँ पर अवेयरनेस किस तरीके से कि लोगों को बताओ, लोगों को फोर्टिफिकेशन फूड के बारे में बताओ, फोर्टिफाइड फूड के बारे में बताओ, अवेयर कराओ, ये सारी चीज़ें हो गई। इसके साथ ही साथ FSSAI का एक सेंटर होता है Food Fortification रिसोर्स सेंटर, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एफएफआरसी, ठीक है, Food Fortification रिसोर्स सेंटर। तो वो सारा ये जो काम है फोर्टिफिकेशन वाला ये सब करता है, ठीक है। तो I hope इतनी चीजें आपको समझ में आई।
अब यहाँ पर देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, अभी हम और चीज़ें समझेंगे कि इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, कौन-कौन सी डिजीज़ होती हैं जो Micronutrients की कमी से, उनकी डिफिशियंसी से हमें देखने को मिलती हैं, जिसकी वजह से हमें इतना बड़ा स्टेप लेना पड़ता है। देखो यहाँ पर चार पिक्चर हैं, एक, दो, ठीक है, तीन और ये चार। चारों पिक्चर कुछ ना कुछ आपको बताती हैं। सबसे पहली इमेज यहाँ पर आपको बता रही है, अगर आप देख पा रहे होगे इस पिक्चर में, आप देखो ये जो बच्चा है यहाँ पर क्या है कि ये भी malnutrition का शिकार है। इसकी ग्रोथ देखो कि आप प्रॉपरली नहीं हुई है, इसको जो प्रॉपर न्यूट्रिशन चाहिए था वो यहाँ पर इसको नहीं मिल पाया है, ठीक है। दोनों ही पिक्चर में आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम malnutrition बोलते हैं, यानी कि जो उसको न्यूट्रिशन चाहिए था, न्यूट्रिशन की कमी है इसके अंदर, तो ये प्रॉपर तरीके से ग्रोथ नहीं कर पाएगा, ना ही मेंटल ग्रोथ हो पाएगा, ना ही फिजिकल ग्रोथ हो पाएगा। तो आगे आने वाली लाइफ में अगर ये आगे बढ़ना भी चाहेगा तो इसे नहीं बढ़ पाएगा, क्योंकि अगर आगे ये चाहेगा भी कि मैं आगे बढ़ूं या कुछ भी करूं तो लेकिन कहीं ना कहीं ये चीज़ें आगे जाकर के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करती हैं। तो हमारी मेंटल हेल्थ और फिजिकल हेल्थ दोनों अच्छी होनी चाहिए, तभी हम आगे जाकर के ग्रोथ ले सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। थर्ड नंबर पे ये जो पिक्चर आती है, ये आप ये कह सकते हो कि गवर्नमेंट यहाँ पर क्या करती है, गवर्नमेंट मिड डे मील वगैरह में, ये जैसे ये बच्ची है, ये यहाँ पर इसकी थाली में आपको राइस देखने को मिल रहा है, तो ये एक, एक फोर्टिफाइड राइस है। तो गवर्नमेंट क्या करती है, जो मिड डे मील होता है, जो गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं वहाँ पर जो आपको मिड डे मील मिलता है, तो वहाँ पर जो राइस वगैरह जो कंज्यूम करते हैं, तो वहाँ राइस और ऑयल जो यूज़ करता है, तो गवर्नमेंट वो वहाँ पर फोर्टिफाइड राइस जो है वो प्रोवाइड करती है, जिसकी वजह से इनको एक न्यूट्रिशन मिल पाए और इनकी ग्रोथ जो है वो अच्छी हो पाए। बट इसमें भी ठीक है थोड़ा टाइम लगेगा इनको, जब तक ये मिड डे मील में है, स्कूल में है, तब तक तो इन्हें मिल रहा है। बट अगर ऐसे हैं जो स्कूल नहीं जाते हैं, ठीक है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो स्कूल ही नहीं जाते हैं, गवर्नमेंट स्कूल ही नहीं जाते, तो उनके लिए तो प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर कुछ हद तक कह सकते हैं कि इनको थोड़ा बहुत न्यूट्रिशन मिल जाता है, बट इतना भी अच्छा नहीं है कि इनके घर पे ये लोग अफोर्ड कर पाएँ। ये लोग घर पे नहीं अफोर्ड कर पाएंगे। ये स्कूल जाती है बच्ची, ये बच्चा स्कूल जाता है, तो इसको वहाँ पर तो एक टाइम का जो फूड मिलता है वहाँ पर तो इसे प्रॉपर न्यूट्रिशन मिल जाता है, बट उतने से तो काम नहीं चलेगा, डेली चाहिए होता है। तो स्टूडेंट जरूरी नहीं है कि डेली स्कूल जाएगा तो उसको वहाँ पर सारी चीज़ें मिल जाएंगी, तो कई सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर भी हो सकती हैं। अब आपको यहाँ पर एक फैमिली ये देखने को मिलती है, ये आप फैमिली देख रहे हो, ये यहाँ पर एक पूरी तरीके से डिफरेंट है। इनके सामने आप देखोगे कि यहाँ पर ये एक वेल एस्टेब्लिश्ड फैमिली है, इनके पास में एजुकेशन की कमी नहीं है, इनके पास में पैसे की कमी नहीं है, और इनकी प्रॉपर जो फैमिली है, जो भी ज़रूरतें चाहिए होती हैं वो ये अपनी ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखो जैसे मिल्क है, यहाँ पर भी फोर्टिफिकेशन का लोगो है। दूसरा यहाँ पर इनके सामने आप देखोगे कि यहाँ पर ऑयल रखा हुआ है, ये भी यहाँ पर फोर्टिफाइड है। आप देखोगे कि ये चपाती है, आटा जो है वो भी फोर्टिफाइड है। उसके बाद में आप मिल्क देखोगे, यहाँ पर देखोगे आप जैसे ये सॉल्ट है ये भी फोर्टिफाइड है। उसके बाद में आप देखोगे यहाँ पर कॉर्न वगैरह है, ये भी फोर्टिफाइड है, कॉर्न या राइस जो भी है वो भी फोर्टिफाइड है।
तो यहाँ पर ये एक फैमिली ऐसी है कि इसको नॉलेज है, इसको पता है कि न्यूट्रिएंट्स कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और फोर्टिफाइड न्यूट्रिएंट्स, फोर्टिफाइड फूड कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ये अपनी ज़रूरत के हिसाब से इन सारी चीज़ों को कंज्यूम कर रहे हैं, तो इनकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। इनका जो अब ये कह सकते हो जो मेंटल ग्रोथ होगी, फिजिकल ग्रोथ होगी, दोनों ही ग्रोथ यहाँ पर क्या होंगी, प्रॉपर मैनर में होंगी और इनको ग्रोथ में आगे बढ़ने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट इनका क्या होगा, इनका क्या होगा, इनके लिए ही गवर्नमेंट जो है वो सारी चीज़ें लेकर के आती है और फिर भी हम ये कह सकते हैं कि अभी भी हम पूरी तरीके से इन चीज़ों को ख़त्म नहीं कर पाए हैं। ठीक है, अब एक चीज़ आपके सामने ये आती है कि माइक्रोन्यूट्रिएंट्स आखिर इतना इंपॉर्टेंट है क्यों? अगर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है तो आपको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर देखो आपके सामने एक लिस्ट है। इसके अलावा बहुत सारी डिफिशियंसीज होती हैं, जैसे nutrient deficiencies can lead to a wide range of disease हमें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। अगर हम यहाँ पर बात करें, here are some examples जैसे कि दिए गए हैं, तो कुछ एग्जाम्पल आपके सामने यहाँ पर हैं, बट इसके अलावा क्या हो सकता है, इसके अलावा आपको और भी कुछ डिजीज देखने को मिलती हैं, बट यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डिजीज हैं जिनको हम देख लेते हैं। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने आता है किसका, स्कर्वी का। ठीक है, अब यहाँ पर आपको याद क्या रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चंस बनते हैं। यहाँ पर आपको ये याद रखना है, सबसे पहली बात ये है कि ये जो डिजीज है इनका नाम आपको पता होनी चाहिए। दूसरी बात यहाँ पर ये पता होनी चाहिए ये किस माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की डिफिशियंसी से हुआ है, दूसरा। तीसरा आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पर जो हमें सिम्टम्स हैं वो किस तरीके के देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला यहाँ पर अगर हम बात करते हैं स्कर्वी, तो ये क्या है, ये हमें किस तरीके से देखने को मिलता है। यहाँ पर विटामिन सी की अगर डिफिशियंसी हो जाती है, जिसको हम एस्कॉर्बिक एसिड बोलते हैं, उसकी वजह से ये डिजीज होती है। अब इस डिजीज में होता क्या है, यहाँ पर सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं जैसे कि फटीक और वीकनेस, थकान वगैरह लगने लगती है। उसके बाद में आप देखोगे यहाँ पर सोलन एंड ब्लीडिंग गम्स, जो हमारे गम्स होते हैं यहाँ पर क्या होता है, इसमें स्वेलिंग आ जाती है। इसके साथ ही साथ यहाँ पर इसमें हमें ब्लीडिंग देखने को मिलती है। ठीक है, ज्वाइंट पेन होते हैं एंड स्किन पे रैशेस देखने को मिलते हैं। ये किस वजह से होता है, ये विटामिन सी की वजह से होता है, जिसको हम स्कर्वी बोलते हैं। सेकेंड नंबर पे आता है हमारा रिकेट्स। ठीक है, ऑलरेडी आपने पढ़ा होगा रिकेट्स। रिकेट्स में क्या होता है, ये विटामिन डी की डिफिशियंसी से होता है। तो हमें क्या याद रखना है, किसकी डिफिशियंसी से होता है, विटामिन डी की डिफिशियंसी से। कैल्शियम और जो फॉस्फेट होता है इनकी वजह से यहाँ पर ये हमें देखने को मिलता है। ठीक है, अब इसमें होता क्या है, इसमें जो बोन होती हैं, जो हड्डियां होती हैं, वो यहाँ पर क्या हो जाती हैं, वीक हो जाती हैं और ब्रिटिल हो जाती हैं। ठीक है, यानी कि कमजोर हो जाती हैं। ठीक है, हड्डियां वीक हो जाती हैं, ब्रिटिल हो जाती हैं, इसको हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, रिकेट्स बोलते हैं। उसके बाद में आता है यहाँ पर एनीमिया।
एनीमिया का जब नाम आता है तो हम ये कह सकते हैं कि वहाँ पर लैक ऑफ ब्लड हमें देखने को मिलता है, यानी कि रेड ब्लड सेल्स का अमाउंट काफ़ी कम हो जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है, वेरियस टाइप ऑफ जो एनीमिया है can result from deficiency nutrient like, जैसे कि आयरन और विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड की कमी से ये हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पर होता क्या है, यहाँ पर भी हमें जो सिम्टम्स दिखते हैं उसमें फटीक होता है, वीकनेस होता है और पेल स्किन हो जाती है। ब्लड की कमी होगी तो स्किन में पीलापन आ जाता है, ठीक है। उसके बाद में आता है हमारे सामने बेरी बेरी। अब बेरी बेरी किस विटामिन की डिफिशियंसी से होता है, इसमें क्या होता है, विटामिन जो बी वन होता है जिसको हम थायमीन बोलते हैं, जिसकी वजह से ये हमें बेरी बेरी देखने को मिलता है। अब इसमें होता क्या है, इसमें भी जैसे कि सिम्टम्स होते हैं, स्वेलिंग होता है, हार्ट प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती है और यहाँ पर नर्व्स जो है वो डैमेज हो जाती है, ठीक है। तो विटामिन बी तो बहुत इंपॉर्टेंट है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स आप देखते हो कि जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो ज़्यादातर चांसेस यही रहते हैं कि वो हमें विटामिन बी कॉम्प्लेक्स देते हैं, बट वो सारे सप्लीमेंट्स लेना बहुत ज़्यादा टाइम तक अच्छा नहीं होता है। किसी टाइम पे हो सकता है कि आपने कुछ टाइम के लिए ले लिया, रिकवरी हो गई, उसके बाद में आपको कोशिश यही करनी चाहिए कि आप नेचुरल डाइट का यूज़ करो। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो ये सोचते हैं कि हमारी बॉडी में अगर न्यूट्रिएंट्स की कमी है, विटामिन की कमी है, इसके साथ आप देखोगे कि जो मिनरल्स की कमी है, तो वो चाहते हैं उनकी टैबलेट्स ले आते हैं। उनकी टैबलेट्स आप ले तो आते हो, आपको लगता है कि उन टैबलेट्स को खा लेने से हमारी जो प्रॉब्लम से दूर हो जाएंगी, जो डिफिशियंसी है वो दूर हो जाएगी, बट ऐसा होता नहीं है रियल में। वो कुछ टाइम के लिए होता है, जब आपकी सिचुएशन सही ना हो, उस समय में हेल्थ बहुत ज़्यादा ख़राब हो, तो कुछ टाइम के लिए स्टेबल होने के लिए आप यूज़ कर सकते हो, बट ये नहीं होता है कि आप उस पर डिपेंड हो जाओ, ठीक है। एक लॉन्ग टर्म के बाद आपको वो चीज़ें प्रॉब्लम करेंगी ही करेंगी, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आता है नाइट ब्लाइंडनेस आता है। नाइट ब्लाइंडनेस की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर ये विटामिन ए की कमी से होता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, जो हमारी आई साइट्स होती है उसमें हमें प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है, हमें लो विजन देखने को मिलता है, और सीवियर विटामिन ए कंडीशन अगर हमें देखने को मिलती है तो यहाँ पर इसको बोलते हैं जीरो फेथालामाइन बोलते हैं, जीरो फेथालामिया बोलते हैं। इसमें क्या होता है, यहाँ पर ब्लाइंडनेस हो जाती है, ठीक है। तो आप देख रहे हो कि एक जो Micronutrients है वो हमारे लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो इसी वजह से आपको अपनी डाइट पे विशेष ध्यान देना है। उसके बाद में कुछ और हैं, इनको ध्यान से आप नोट कर लो, एकदम एक एक वर्ड में है जहां से क्वेश्चंस बनेंगे और यहीं से बनते हैं क्वेश्चंस, ठीक है। तो आपकी यहाँ पर अच्छे से प्रैक्टिस भी हो जाएगी। फिर आता है हमारा एक क्वाशकोर और साथ ही साथ मेरास्मस आता है। इसमें क्या होता है देखो, ये एक तरीके का जो आ, हमें malnutrition देखने को मिलता है, ये किसकी वजह से है, यहाँ पर प्रोटीन और एनर्जी malnutrition है, यहाँ पर प्रोटीन और एनर्जी की कमी से हमें देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है देखो, इसमें अगर हम बात करें यहाँ पर क्वास्कोर एंड जो मरास्मस है, क्वास्कोर जो होता है इसमें क्या होता है, इडिमा।
इडिमा हो जाता है। इडिमा का मतलब समझते हो? इडिमा को हम तब बोलते हैं हमारी बॉडी में कहीं भी फ्लूइड आ जाता है। आप देखते हो ऐसे बहुत सारे केसेस होते हैं। आजकल आप देखो कि लंग्स में फ्लूइड अब देखने को मिलता है, ठीक है, ठीक है, लंग्स में देखने को मिलता है, बहुत सारे लोगों के हार्ट में भी फ्लूइड हो जाता है, किडनी में फ्लूइड आ जाता है। तो ऐसे केसेस बहुत सारे हमें देखने को मिलते हैं जो हमारी बॉडी के ऑर्गन्स होते हैं उसमें फ्लूइड आ जाता है, जिसको हम इडिमा बोलते हैं। तो ऐसी बहुत सारी डिजीज आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। उसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर मेरास्मस में क्या होता है, इसमें सीवियर वास्टिंग हो जाती है, यानी कि लो वेट हो जाता है फॉर हाइट, हाइट के अकॉर्डिंग वेट काफ़ी लो होता है एंड मसल एट्रोफी हमें देखने को मिलता है। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई। उसके बाद में देखो पेलाग्रा, पेलाग्रा को लेकर के ऑलरेडी यूएसए ने क्या किया कि ब्रेड में प्रॉपर तरीके से इनरिचमेंट किया और इन चीज़ों को विटामिन जो नियासिन है इसका इनरिचमेंट कर दिया ब्रेड में, और इसकी वजह से उन्होंने सक्सेसफुली इसको लगभग ख़त्म कर दिया। तो pellagra result from a deficiency of niacin, जिसको हम विटामिन बी थ्री बोलते हैं, ठीक है। इसमें होता क्या है, इसमें ये होता है सिम्टम्स जैसे कि डर्मेटाइटिस और इसके साथ ही साथ डायरिया और डर्मेंटिया। तो एक ये स्किन है, तो आप देखोगे कि स्किन पे हमें बहुत सारे रेडिश टाइप के और ब्राउनिश और रेडिश टाइप के रैशेस हमें देखने को मिलते हैं बहुत ज़्यादा, और आगे जाके ये बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाती है डिजीज़। तो पेलाग्रा बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाता है बाद में। फिर आता है हमारा ओस्टियोपोरोसिस, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ये किसकी कमी से होता है, insufficient intake of calcium, calcium की वजह से होता है, विटामिन डी की वजह से होता है, और long term can lead to the osteoporosis, जिसकी वजह से क्या होता है, यहाँ पर एक कंडीशन आती है जिसको हम बोलते हैं वीकेंड बोन हो जाता है, that are more prone to fracture. जो हमारी बोन है वो वीक हो जाती है तो फ्रैक्चर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। फिर आता है गोइटर, ठीक है। गोइटर आपने देखा होगा, जो, जो हमारा गला होता है यहाँ पर एक लार्ज शेप आ जाता है जिसको हम घेंगा गोइटर बोलते हैं। ये किसकी वजह से होता है, ये होता है हमारा आयोडीन की कमी से, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है कि enlargement of the thyroid gland हो जाता है। जो थायराइड ग्लैंड होती है हमारे गले में, बटरफ्लाई शेप होता है, उसका क्या होता है, इनलार्जमेंट हो जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पर आप देखोगे कि अगर सीवियर आयोडीन डिफिशियंसी हो जाती है, थोड़ी बहुत शुरू में हुई तो कोई दिक्कत नहीं, बट सीवियर अगर हो जाती है, can also result in the, किसमें रिजल्ट हो जाता है, ये हो जाता है आपका हाइपोथायरॉयडिज्म, जिसको हम ये बोलते हैं। यहाँ पर क्या हो जाता है, जो आपकी थायराइड ग्लैंड है वो प्रॉपर तरीके से काम नहीं करती है और वो हार्मोन्स का सिक्रीशन नहीं कर पाती है, उस वजह से यहाँ पर ये हमें डिजीज देखने को मिलती है। और इसकी वजह से क्या होता है, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटीज हमें देखने को मिलती हैं, और यहाँ पर आप देखोगे इन्फेंट और यंग चिल्ड्रंस में हमें ये चीज़ देखने को मिलती है। तो आप समझो कि गोइटर कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ठीक है। तो इस वजह से गवर्नमेंट इसको दूर करने के लिए क्या करती है, सॉल्ट का फोर्टिफिकेशन करती है। उसके बाद में आयरन डिफिशियंसी एनीमिया की अगर हम बात करते हैं तो क्या होता है, यहाँ पर this type of anaemia is primarily caused by lack of dietary iron. तो आयरन की वजह से ये एनीमिया होता है, ठीक है। अब एनीमिया में क्या होता है, जैसे आपको बताया था स्टार्टिंग में ही, ब्लड की कमी हो जाती है, leading to reduce the production of haemoglobin and red blood cell. अब रेड ब्लड सेल्स और हीमोग्लोबिन का अगर प्रोडक्शन नहीं होगा तो जाहिर सी बात है उसकी कमी हो जाएगी। उसके बाद में आता है विटामिन के डिफिशियंसी, ठीक है। तो विटामिन के की डिफिशियंसी से क्या होता है, तो अगर विटामिन के इनसफिशियंट अमाउंट में अवेलेबल है, यानी कि उसकी डिफिशियंसी हो गई अगर आपकी बॉडी में, तो can lead to the bleeding disorder. Bleeding disorder हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, विटामिन के जो होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ब्लड की क्लॉटिंग के लिए। अगर आप कहीं पे कट जाते हो तो अगर आप देखते हो कि कुछ टाइम के बाद ब्लड खुद बंद हो जाता है, यानी कि इसका मतलब विटामिन के की डिफिशियंसी आपकी बॉडी में नहीं है। बट बहुत सारे लोगों के में क्या होता है, ब्लड की क्लॉटिंग नहीं हो पाती, ब्लड बहता जाता बहता जाता है, तो उसको हम ब्लीडिंग डिसऑर्डर बोल सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई। फिर आता है vitamin E deficiency. Vitamin E जो है उसकी वजह से क्या होता है, अब विटामिन ई की अगर डिफिशियंसी हमें देखने को मिलती है तो यहाँ पर मसल वीकनेस हो जाता है, नर्व डैमेज हो जाता है, इसके साथ ही साथ विजन प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है। तो आपने देखा कि ये कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, क्या, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। अब गवर्नमेंट ने इन्हीं सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए क्या किया, एक प्रॉपर तरीके से इनको दूर करने के लिए एक मेजर लिया, एक स्टेप लिया, एक प्रोसेस यूज़ किया, जिसको हम Food Fortification बोलते हैं, जिसके बारे में हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब मेन बात आती है कि जब इंडिया में हम बात करते हैं किसकी, Food Fortification की। इंडिया में अगर हम बात करते हैं Food Fortification की, तो वो सारा एक तरीके से पूरा का पूरा इकोसिस्टम फूड सेफ्टी को लेकर के वो कौन मैनेज करता है, fssai मैनेज करता है। तो fssai क्या बोलता है फोर्टिफिकेशन के बारे में, तो fssai भी यही बोलता है कि फोर्टिफिकेशन क्या है, is the addition of key vitamins and minerals. तो ये भी डायरेक्टली यही बोल रहे हैं कि विटामिन्स और मिनरल को ऐड करने का एक प्रोसेस होता है, जिसमें हम क्या करते हैं, जैसे कि आयरन, पीछे हमने अभी क्या देखा, आयरन की कमी से देखा, हमने आयोडीन देखा, हमने जिंक वगैरह हो गया, विटामिन ए एंड डी को हम क्या करते हैं, स्टेपल फूड में ऐड करते हैं। स्टेपल फूड जैसे कि राइस, वीट हो गया, ऑयल हो गया, मिल्क हो गया एंड सॉल्ट हो गया। तो इन फूड्स में हम क्या करते हैं, इन माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को ऐड कर देते हैं, जिससे क्या हो कि ये जो डिफिशियंसी होती है इसकी वजह से जो डिजीज होती है उनको कम किया जा सके। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखो, यहाँ पर जो वीट फ्लोर होता है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, कॉपी में नोट डाउन कर लेना, यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्टली बनेगा, ठीक है। सबसे पहला यहाँ पर यह है, जैसे वीट फ्लोर हो गया। अब अगर हम यहाँ पर वीट फ्लोर की बात करते हैं तो इसको किसके साथ में फोर्टिफाई किया जाता है, एक आयरन के साथ में हम करते हैं, फॉलिक एसिड के साथ में करते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व के साथ में करते हैं, नोट डाउन कर लेना इसको। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं यहाँ पर राइस की, तो राइस का फोर्टिफिकेशन किसके साथ में करते हैं, यहाँ पर आयरन के साथ में करते हैं, फॉलिक एसिड के साथ में करते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व के साथ में करते हैं, ठीक है।
अगर हम यहाँ पर डबल फोर्टिफाइड सॉल्ट बोलें, देखो डबल फोर्टिफाइड का मतलब क्या है, यहाँ पर दो दो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के साथ में यहाँ पर फोर्टिफिकेशन कर रहे हैं। पहला यहाँ पर आयरन के साथ में है और यहाँ पर आयोडीन के साथ में हम कर रहे हैं। किस में कर रहे हैं, सॉल्ट में कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में हमारे सामने आता है एडिबल ऑयल। एडिबल ऑयल में हम किसका फोर्टिफिकेशन कर रहे हैं, कौन सा माइक्रोन्यूट्रिएंट्स ऐड कर रहे हैं, हम ऐड कर रहे हैं vitamin A and vitamin D. उसके बाद में आता है हमारे सामने क्या, मिल्क आता है। तो मिल्क की अगर हम बात करें तो इसको विटामिन ए और विटामिन डी के साथ में हम यहाँ पर फोर्टिफाई करते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ें जो है वो अभी समझ में आएंगी। इसका आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो आप ले सकते हो, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये चीज़ें एटलीस्ट आपको पता होनी चाहिए, डायरेक्टली क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं, ठीक है। अब एक दूसरी बात आपके सामने ये आती है कि हमने ये जो चीज़ें रखी हैं, थोड़ा बहुत तो समझ में आई हो गया होगा, ऑलरेडी हमने क्लास में इतना कुछ डिस्कस किया कि ये जो फोर्टिफिकेशन जब हम कर रहे हैं, जो हमने सिलेक्शन ऑफ फूड किया वो किस बेसिस पे किया। तो यहाँ पर देखो सिलेक्शन का एक क्राइटेरिया होता है, सिलेक्शन का एक क्राइटेरिया होता है। अगर हम जनरल सिलेक्शन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहला यही होता है कि अगर हम देखें कि कौन से फूड को हमें यूज करना है फोर्टिफाई करने के लिए, ठीक है, फोर्टिफिकेशन के लिए, तो यहाँ पर हम पहले तो ये सोचते हैं कि पहली बात तो should be consumed by high proportion of population. कहने का मतलब ये है कि हम ऐसे फूड को टारगेट करते हैं जो हाई पॉपुलेशन उसको कंज्यूम करती है, ठीक है, सबसे पहली बात ये हो गई। दूसरा हम यहाँ पर ये ध्यान देते हैं कि unrelated to socio economic status, ठीक है। दूसरी बात हम यहाँ पर क्या ध्यान देते हैं, हम यहाँ पर ये ध्यान देते हैं कि unrelated to socio economic status, ऐसे फूड को हम देखते हैं कि उसमें ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए कि कुछ लोग उसको कंज्यूम करते हैं कुछ लोग नहीं कंज्यूम करते। होता है ना कि एक सोशल एक स्टेटस होता है, किसी भी फूड को होता है कि एक नीचे जो पुअर बैकग्राउंड वाले जो लोग होते हैं या फिर जो विलेज में रहने वाले लोग होते हैं वो नहीं कंज्यूम करते हैं, और कुछ ऐसे फूड होते हैं जिनको जो हाई क्लास के लोग होते हैं जिनके पास में पैसा है, एजुकेशन है, सब कुछ है, वो लोग कंज्यूम करते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस जो है वो रिलेट नहीं करना चाहिए। कहने का मतलब है ऐसा फूड होना चाहिए जो ईजिली सबके पास में अवेलेबल हो, कोई भी जाके ईजिली परचेज कर सके। आप देखोगे कि जो पुअर से पुअर कैंडिडेट होता है वो पहली उसकी प्रायोरिटी यही होती है कि उसको चावल मिल जाए, आटा मिल जाए और इसके साथ ही साथ ऑयल वगैरह मिल जाए, मिल्क मिल जाए। तो यहाँ पर एक और इन्हीं सारी चीज़ों को बहुत बड़े बड़े लोग भी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस नहीं होना चाहिए, रिलेट नहीं करना चाहिए। Low potential for excessive intake. अब यहाँ पर देखो ये भी बात ध्यान देनी होती है कि एक्सेसिव इनटेक, अगर कोई भी एक्सेसिव इंटेक यानी कि बहुत ज़्यादा अमाउंट में अगर उसको कंज्यूम कर लेता है किसी फूड को, तो उसकी वजह से उसके ऊपर कोई हेल्थ रिस्क ना आ जाए। एक चीज़ को हम दूर कर रहे थे उसकी वजह से उसके ऊपर कोई दूसरी समस्या ना आ जाए। तो यहाँ पर ये चीज़ ध्यान देते हैं कि अगर वो एक्सेसिव अमाउंट में अगर उसको इंटेक कर लेता है तो उसकी वजह से कोई प्रॉब्लम ना हो, तो ये भी बातें यहाँ पर ध्यान देनी होती हैं। तो इन सबको लेकर के पूरा का पूरा FSSAI के पास में देखो साइंटिफिक कमेटी, साइंटिफिक पैनल है, तो वो इसको लेकर के रिसर्च करते हैं। एनआईएन इसको लेकर के बहुत ज़्यादा रिसर्च करता है। एनआईएन किसको बोलते हैं? नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन। तो टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूट है हमारी कंट्री में जहाँ पे सारा का सारा न्यूट्रिशन से रिलेटेड जो भी रिसर्च वगैरह होती है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन जो कि हैदराबाद में है, ठीक है। उसके बाद में no change in consumers acceptability. क्या होता है कि जो भी फूड आप दे रहे हो, जिसको आप फोर्टिफाई कर रहे हो, तो उसका अपीयरेंस, उसका कलर, उसका टेस्ट जो है वो बदलना नहीं चाहिए, वरना क्या होगा कि कंज्यूमर बोल देगा कि हम इसको नहीं लेंगे, हम इसको कंज्यूम नहीं करेंगे, वो इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो बहुत सारी चीज़ें अगर आपने देखी होगी, ऐसा ऑलरेडी देखा जा चुका है कि जब आप मार्केट में कभी निकलते होगे तो आपने सुना होगा कि राइस को लेकर के लोग ये बोलने लगते थे कि इसमें राइस में कुछ प्लास्टिक के राइस हमें देखने को मिलते हैं, बट वो ऐसा नहीं होता है। वहाँ पर हमें फोर्टिफाइड राइस जो है उसको ऐड करके दिया जाता है, इस वजह से उसका थोड़ा सा अपीयरेंस अलग होता है। हालांकि देखने में थोड़ा सा चेंज होता है, बट खाने में आपको टेस्ट में कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर पहली कोशिश लगभग यही रहती है कि वहाँ पर जो उसका एक तरीके से जो अपीयरेंस है वो कंज्यूमर के सामने चेंज नहीं होना चाहिए, जिससे वो उसको ईजिली एक्सेप्ट कर सके। टेक्निकल क्राइटेरिया अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम ये देखते हैं मिनिमल रीजनल वेरिएशन, कोई भी रीजनल वेरिएशन नहीं होना चाहिए, हर जगह हर स्टेट में हर एक सिटी में उसको प्रॉपरली कंज्यूम किया जाना चाहिए। गुड मास्किंग क्वालिटी, यानी कि उसमें अगर फोर्टिफिकेशन कर रहे हैं तो ईजिली वहाँ पर फोर्टिफिकेशन हो पाए और उसके अपीयरेंस उसके टेस्ट में कोई चेंज ना आ पाए। सिंपल और लो कॉस्ट टेक्नोलॉजी होनी चाहिए जो कि ये है। लिमिटेड सेल्फ लाइफ होनी चाहिए, लिमिटेड सेल्फ लाइफ होनी चाहिए, ठीक है। और क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, जैसे मान लिया कि तीन महीने के लिए चार महीने के लिए स्टोर करके रख सकता है, इससे ज़्यादा नहीं, एक लिमिटेड सेल्फ लाइफ होनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा टाइम रखने से क्या होता है, न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं उनका एक तरीके से क्वालिटी जो है वो डिग्रेड होने लगता है। उसके बाद में हाई बायो अवेलेबिलिटी का मतलब यहाँ पर ये है कि जो भी फूड अगर आप आप कंज्यूम कर रहे हो तो आपका जो बॉडी है उसको ईजिली क्या कर सके, उसका ब्रेकडाउन कर सके और उसको प्रॉपर तरीके से क्या कर सके, उसका एब्जॉर्प्शन कर सके। तो ये हाई बायो अवेलेबिलिटी भी होना चाहिए। अब देखो आपके सामने एक इमेज है, ये थोड़ा सा आप समझ लो कि फोर्टिफिकेशन कोई बहुत बड़ा प्रोसेस नहीं होता है, एक बेसिक स्टेप होता है। फोर्टिफिकेशन ऑफ राइस जो है यहाँ पर दिखाया गया है। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे सबसे पहले यहाँ पर आपके सामने क्या है, ये एक राइस फ्लोर है, ठीक है। यहाँ पर क्या है आपके सामने, राइस फ्लोर है।
इसमें हम क्या कर रहे हैं, देखो यहाँ पर स्टेप वन में हम ये कर रहे हैं कि मिनरल्स और प्लस विटामिन्स को हम यहाँ पर राइस फ्लोर के साथ में ऐड कर रहे हैं। उसके बाद में देखो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं इसके साथ में। फिर उसके बाद में देखो यहाँ पर नॉर्मल राइस है और फिर साथ में यहाँ पर देखोगे फोर्टिफाइड राइस है, दोनों को आपस में मिक्स करके उसके बाद में यहाँ पर ये फोर्टिफाइड राइस बना दे रहे हैं और फिर इसकी यहाँ पर पैकिंग कर दे रहे हैं और यहाँ पर इसको बैग बैग में पैक कर दिया जा रहा है, जिससे अभी इसको मार्केट में सेल किया जा सकता है। तो बेसिक प्रोसेस होता है, यहाँ पर हम क्या करते हैं, मिनरल्स विटामिन्स को राइस फ्लोर के साथ में ऐड करते हैं, फिर उसके बाद में यहाँ पर हम उसको फोर्टिफाइड राइस बनाते हैं, फोर्टिफाइड राइस और यहाँ पर नॉर्मल राइस को आपस में मिक्स करते हैं, उसके बाद में पैक करके मार्केट में भेज देते हैं। तो बेसिक स्टेप होता है। इसी तरीके से और भी चीज़ों का यहाँ पर फोर्टिफिकेशन हम करते हैं। अब मेन चीज़ हमारे सामने आती है, देखो हमारे क्वेश्चंस कहाँ से बनेंगे, क्वेश्चंस कहाँ से बनेंगे ये आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो जाता है। तो क्वेश्चंस आपके यहाँ से बनते हैं Food Fortification में, जो भी हमने चीज़ें पढ़ी हैं, साल्ट, मिल्क और राइस और इसके साथ ही साथ व्हीट फ्लोर हो गया, इनको लेकर के आपको यहाँ पर सारी चीज़ें पता होनी चाहिए कि इनका फोर्टिफिकेशन वगैरह कैसे होता है और हम जो यहाँ पर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स ऐड कर रहे हैं उसका अमाउंट क्या है। तो जल्दी जल्दी से अगर हम देखें तो साल्ट फोर्टिफिकेशन की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो साल्ट फोर्टिफिकेशन हम किसके साथ करते हैं, आयोडाइज्ड साल्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम इसको आयोडीन के साथ में क्या कर रहे हैं, फोर्टिफाई कर रहे हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर यह आती है कि जब हम आयरन फोर्टिफाइड आयोडाइज साल्ट की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर अगर हम उसको डबल फोर्टिफाई कर रहे हैं, डबल फोर्टिफाई कर रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर आयरन और आयोडीन दोनों के साथ में यहाँ पर फोर्टिफाई कर रहे हैं। अगर आयोडाइज सॉल्ट की बात करते हैं तो हम वहां पर आयोडीन के साथ में कर रहे हैं। Fortified iodise, iron fortified iodise salt का मतलब यहाँ पर है कि साथ में आयरन भी है और आयोडीन भी है, तो यहाँ पर हम आयरन और आयोडीन दोनों को यहाँ पर ऐड कर रहे हैं, तो इसको हम डबल फोर्टिफाइड बोलते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई। अब देखो यहाँ पर क्या है, सबसे पहले कंपोनेंट है, यानी कि जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हमें ऐड करना है। दूसरी तरफ यहाँ पर लेवल ऑफ न्यूट्रिएंट्स दिया है, कितना हमें ऐड करना है। सोर्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स दिया है। अब यहाँ पर ये ऐसा तो है नहीं कि आयोडीन को ऐसे ही डाल देंगे, आयोडीन का एक प्रॉपर एक सोर्स होता है, ठीक है। यहाँ पर हम पोटेशियम आयोडेट के फॉर्म में उसको ऐड कर रहे हैं, तो आपके लिए ये फॉर्म इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरी चीज़ आपके लिए यहाँ पर ये, ये जो लेवल है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इन पे आपका फोकस होना चाहिए। सबसे पहले अगर हम यहाँ पर आयोडीन कंटेंट की अगर हम बात करते हैं तो आयोडीन कंटेंट का जो अमाउंट होता है वो 15 से 30 पार्ट पर मिलियन पीपीएम के नाम से आएगा, वही होता है, ठीक है। पेपर में पीपीएम के नाम से आएगा, parts per million on dry weight basis कितना होता है, 15 से 30 पार्ट्स पर मिलियन। ऑलरेडी इसको लेकर के क्वेश्चन पूछा जा चुका है, fssai में ही ये क्वेश्चन आया था, बट वहां पे थोड़ा सा।
ये चीज़ हुई थी कि 2022 में ही थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया है, चेंज किया गया था। तो 2018 में 19 में अगर हम देखते हैं तो कुछ लिमिट थोड़ा बहुत आगे पीछे थी, बट ये 2022 के अकॉर्डिंग लेटेस्ट डेटा है, इसके बाद कोई अभी तक अपडेट नहीं आया। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। सोर्स क्या होगा यहाँ पर, पोटेशियम आयोडेट के फॉर्म में हम यहाँ पर ऐड करेंगे। उसके बाद में देखो अगर हम बात करते हैं आयरन जो कंटेंट है उसको हम कैसे यहाँ पर ऐड करेंगे, आयरन जो कंटेंट है उसको हम यहाँ पर कैसे ऐड करेंगे, उसको यहाँ पर हम 850 से 1100 पार्ट्स पर मिलियन या फिर पीपीएफ पीपीएम के फॉर्म में ऐड करेंगे। और यहाँ पर जो सोर्स होगा वो क्या होगा, या तो फेरस सल्फेट होगा या तो फेरस फ्यूमरेट होगा, ठीक है। तो I hope आपको ये भी समझ में आ गया। तो इतनी चीज़ें जो हैं वो आपको यहाँ पर याद रखनी है, ठीक है, जिससे एग्जाम में आप ये क्वेश्चंस आएंगे और इनको बस तुरंत मार्क करना, ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है, और आप इसमें ईजिली अपना टाइम भी सेव कर पाओगे और आपको मार्क्स भी मिल जाएंगे। फिर बात आती है फोर्टिफाइड ऑयल की, ठीक है। अब फोर्टिफाइड ऑयल को लेकर के भी आपको यहाँ पर लेवल ऑफ न्यूट्रिएंट्स और सोर्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स यहाँ पर याद रखना है। तो सबसे पहला यहाँ पर फोर्टिफाइड ऑयल की बात करें तो विटामिन ए यहाँ पर ऐड करते हैं, ठीक है। विटामिन ए यहाँ पर ऐड करते हैं तो लेवल ऑफ न्यूट्रिएंट्स कितना होना चाहिए, लेवल ऑफ न्यूट्रिएंट्स यहाँ पर लिखा है कि सिक्स माइक्रोग्राम और यहाँ पर रेटिनॉल इक्विवेलेंट, ठीक है। विटामिन के केस में आपको यहाँ पर ए के केस में यहाँ पर आर ई देखने को मिलेगा, रेटिनॉल इक्विवेलेंट से कितना है 9.9 माइक्रोग्राम रेटिनॉल इक्विवेलेंट पर ग्राम ऑफ ऑयल, ठीक है। तो ये इसका यहाँ पर लिमिट होता है, लेवल ऑफ न्यूट्रिएंट्स होता है, तो ये आपको याद होना चाहिए, माइक्रोग्राम रेटिनॉल इक्विवेलेंट, ठीक है। उसके बाद में सोर्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम किस फॉर्म में इसको कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम किसके फॉर्म में कर रहे हैं, रेटिनाइल एसीटेट और यहाँ पर रेटिनाइल पाल्मिटेट। तो ये यहाँ पर क्या है, ये सोर्स है, मतलब इस फॉर्म में, इस केमिकल फॉर्म में उसको हम वहां पर ऐड करेंगे। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं विटामिन डी की, विटामिन डी की अगर हम यहाँ पर बात करें तो विटामिन डी में देखो 0.11 माइक्रोग्राम एंड 0 कितना है, 0.11 माइक्रोग्राम से 0.16 माइक्रोग्राम पर ग्राम ऑफ ऑयल, यहाँ पर ये लेवल ऑफ न्यूट्रिएंट्स है। और यहाँ पे किस फॉर्म में इसको ऐड करेंगे, कैल्सीफेरॉल और अर्गो कैल्सीफेरॉल के फॉर्म में हम यहाँ पर ऐड करेंगे, ओनली फ्रॉम प्लांट सोर्स, ठीक है। तो कहाँ से ये होना चाहिए, प्लांट सोर्स से होना चाहिए, ये बात आपको ध्यान रहे। नीचे देखो कुछ दिया गया, जैसे विटामिन ए रेटिनॉल है, अगर वन आयु यानी कि इंटरनेशनल यूनिट बताया गया है कि 0.3 माइक्रोग्राम रेटिनॉल होता है। और विटामिन डी के केस में अगर हम बात करते हैं तो वन इंटरनेशनल यूनिट की बात करें तो 0.025 माइक्रोग्राम यहाँ पर होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो अगर हम फोर्टिफाइड मिल्क की बात करते हैं, आपके लिए जो टेबल है वही इंपॉर्टेंट है ज़्यादा, नीचे का भी डेटा आप थोड़ा बहुत याद रखना, कॉपी में नोट डाउन कर लोगे तो ठीक रहेगा। एक ही बार पढ़ लो सारी चीज़ें, बार बार इनको लेकर के कंफ्यूजन नहीं रखना है। फोर्टिफाइड अगर हम मिल्क की बात करते हैं तो यहाँ पर स्पीसीज आइडेंटिफाइड मिल्क जैसे कि बात करें, यहाँ पर काउ मिल्क है, गोट मिल्क है, शिप मिल्क है, कैमल मिल्क है, फुल क्रीम मिल्क है, टोन्ड मिल्क है, और इसके साथ ही साथ डबल टोन्ड मिल्क है, स्किम्ड मिल्क है, स्टैंडर्डाइज्ड मिल्क है, और यहाँ पर ये सारे मिल्क जो है इसमें इन्वॉल्व है, इनको यहाँ पर फोर्टिफाई किया जा सकता है। अब यहाँ पर सबसे पहली बात है किसका किसका किया गया है, vitamin A and vitamin D का किया गया है। विटामिन ए का जो न्यूट्रिएंट्स है वो किया गया है, तो विटामिन ए का यहाँ पर माइक्रोग्राम रेटिनल इक्विवेलेंट है। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें जो हम ऐड कर रहे हैं, किसको हम ऐड कर रहे हैं, सोर्स यहाँ पर क्या है, सोर्स यहाँ पर जो है वो रे, रेटिनाइल एसीटेट और रेटिनाइल पाल्मिटेट है, ठीक है, जो कि पीछे था, ठीक है। तो यहाँ पर सोर्स ये दिए गए हैं। और उसके बाद में अगर हम यहाँ विटामिन डी की बात करते हैं तो विटामिन डी का माइक्रोग्राम में है, कैल्सीफेरॉल है और अर्गो कैल्सीफेरॉल है, only from the plant source, ठीक है। तो इसके पीछे जो था ऑयल के लिए वही सेम यहाँ पर है भी है सोर्स। अब यहाँ पर लेवल ऑफ जो है वो कैसे दिया गया है, level of nutrients per litre यहाँ पर दिया गया है, पर लीटर ऑफ स्पीसीज। तो यहाँ पर पर लीटर में कितना है, यहाँ पर यहाँ पर ये दिया गया है per litre of species identified milk, namely जैसे कि बफेलो हो गया, काउ मिल्क हो गया, गोट मिल्क हो गया, शिप मिल्क हो गया, कैमल मिल्क हो गया, फुल क्रीम मिल्क हो गया, टोन्ड मिल्क हो गया, डबल टोन्ड मिल्क हो गया, स्किम्ड मिल्क हो गया, स्टैंडर्डाइज मिल्क हो गया। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर याद होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम कितना ऐड करेंगे, 270 से 450 रेटिनल इक्विवेलेंट यहाँ पर हम माइक्रोग्राम रेटिनल इक्विवेलेंट ऐड करेंगे। उसी तरीके से यहाँ पर विटामिन डी की बात करते हैं तो 5 से 7.5 माइक्रोग्राम हम यहाँ पर ऐड करेंगे, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ यहाँ पर अभी समझ में आ गई, ठीक है। तो यहाँ पर मिल्क कौन कौन से हैं जिनको हम फोर्टिफाई करते हैं, तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। फिर देखो हमारे सामने आता है फोर्टिफाइड आटा, ठीक है। फोर्टिफाइड आटा अभी तो बहुत आता है मार्केट में, आशीर्वाद का आटा हो गया, इसके अलावा और भी होते हैं, तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। उसके बाद में देखो यहाँ पर हम फोर्टिफाइड आटा देख लेते हैं। तो फोर्टिफाइड आटा का जब हम फोर्टिफिकेशन करते हैं तो यहाँ पर फोर्टिफाइड आटा में किसका फोर्टिफिकेशन करेंगे, यहाँ पर देखो हम आयरन का फोर्टिफिकेशन करेंगे, इसके साथ साथ हम फोलिक एसिड का करेंगे और हम यहाँ पर विटामिन विटामिन बी ट्वेल्व का यहाँ पर क्या करेंगे, फोर्टिफिकेशन करेंगे। अब यहाँ पर न्यूट्रिएंट्स दिए गए हैं, इसके साथ ही साथ यहाँ पर लेवल ऑफ फोर्टिफिकेशन पर केजी दिया गया है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। देखो आयरन को लेकर के यहाँ पर क्या यहाँ पर न्यूट्रिएंट सोर्स हो सकते हैं वो बताया गया है। देखो यहाँ से क्वेश्चंस ऑलरेडी पूछे गए हैं तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है, जैसे कि फेरस से ही सारे नाम है, फेरस सिट्रेस, फेरस सल्फेट, तो ऐसे करके अगर आपने एक बार पढ़ा है तो आप इनको कर पाओगे, ऑलरेडी क्वेश्चंस यहाँ से पूछे गए हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए क्या हो जाएगा, इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जैसे कि फेरस सिट्रेट हम यूज कर सकते हैं आयरन के लिए, फेरस लैक्टेट, फेरस और उसके साथ साथ फेरस सल्फेट हो गया, फेरिक पायरोफॉस्फेट हो गया, और इसमें इलेक्ट्रोलिटिक आयरन हो गया, फेरस फ्यूमरेट हो गया, फेरस बिस ग्लाइसिनेट हो गया, ठीक है। तो I hope ये आपको समझ में आया। उसके बाद में यहाँ पर अमाउंट कितना हम यूज कर रहे हैं, ये तो हमारे सोर्सेस हो गए, इनमें से हम कोई भी एक यूज कर सकते हैं। फिर यहाँ पर अगर हम बात करें लेवल ऑफ फोर्टिफिकेशन पर केजी जो है वो कितना है, 28 mg to 42.5 mg, ठीक है। तो I hope ये आपको याद रखना है कितना है ये पर केजी के हिसाब से।
उसके बाद में यहाँ पर आता है, और हम सोडियम आयरन भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, सोडियम आयरन थर्ड, इसके साथ ही साथ ethylene diamine tetra acetate tri hydrate, इसके साथ ही साथ सोडियम फेरेडेटेट, और इसके साथ ही साथ यहाँ पर आप देखोगे, हेलो, इसके अलावा देखो यहाँ पर सोडियम आयरन थर्ड और acetate diamine tetra acetate trihydrate को भी हम यहाँ पर यूज़ करते हैं। इसका अमाउंट यहाँ पर कितना दिया गया है, 14 mg से 21.25 mg यहाँ पर है। तो सबसे ज़्यादा हम इसी का यूज़ करते हैं ऊपर। उसके बाद में देखो जब हम यहाँ पर फोलिक एसिड का जब हम यूज़ करते हैं तो फोलिक एसिड को फोलिक एसिड के फॉर्म में ही करते हैं, यहाँ पर कोई सोर्स नहीं दिया गया है। इसका यहाँ पर कितना होता है, 75 माइक्रोग्राम से 125 माइक्रोग्राम हम यहाँ पर ऐड करते हैं। <coughs> उसके बाद में देखो आता है vitamin B twelve. Vitamin B twelve को हम किस में करते हैं, साइनाकोबालामाइन, इसके साथ ही साथ यहाँ पर हाइड्रोक्सी कोबालामाइन, ठीक है, साइनोकोबालामाइन और हाइड्रोक्सी कोलाबानाइन कोलाबा, तो यहाँ पर इन दोनों से हम इसको यहाँ पर ऐड करते हैं, साइनोकोबालामाइन और हाइड्रोक्सी कोबालामाइन को हम यूज करते हैं एज अ सोर्स। और यहाँ पर जो अमाउंट है वो कितना होना चाहिए, वो आपका 0.75 माइक्रोग्राम से 1.25 माइक्रोग्राम। इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपके समझाने लायक हो, यहाँ पर बस आपको याद रखना है, जिससे आपको चीज़ें जो हैं वो बाद में प्रॉब्लम ना करें, बार बार आपको मल्टीपल टाइम इनका रिवीजन करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे ये स्टार दिया गया है, इसका मतलब यहाँ पर ये है added at a higher level to account for less bio bio availability, ठीक है। तो बायो अवेलेबिलिटी के बारे में इनिशियली हमने यही समझा था कि बायो अवेलेबिलिटी ये होता है कि किसी भी फूड का जो कंजम्पशन हो रहा है वो बॉडी उसको ईजिली आसानी से उसको पचा सके, उसका ब्रेकडाउन कर सके और उसका पूरी तरीके से वहाँ पर एब्जॉर्प्शन हो सके, ठीक है। उसके बाद में देखो यहाँ पर यह आता है, थोड़ा सा उसी के आगे और दिया गया है कि अगर हम आगे बात करते हैं यहाँ पर, तो इन एडिशन अगर हम आटा की बात करें, आटा में also be fortified with the following micronutrients, ठीक है। तो वो कौन कौन से हो सकते हैं, तो इसमें क्या होता है कि FSSAI या फिर national institute of nutrition time to time research करता रहता है और भी चीज़ें ऐड करता रहता है। तो अगर कोई एक सोर्स नहीं अवेलेबल है तो दूसरे सोर्स के थ्रू उसको हम यहाँ पर फोर्टिफाई कर सकते हैं। तो ये चीज़ें थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे ऐड ऐड होती रहती हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर न्यूट्रिएंट्स की बात करते हैं और level of fortification पर केजी अगर हम यहाँ पर बात करें, सबसे पहला है हमारे सामने जिंक, जिंक सल्फेट, ठीक है।
जिंक को हम जिंक सल्फेट के फॉर्म में यहाँ पर एज अ सोर्स हम यूज़ करते हैं। और उसके बाद में लेवल ऑफ फोर्टिफिकेशन पर केजी अगर हम यहाँ पर 10 मिलीग्राम से 15 मिलीग्राम यहाँ पर हम ऐड कर रहे हैं। थायामीन की अगर हम बात करते हैं, विटामिन बी वन जिसको बोलते हैं, तो यहाँ पर हम इसको इसमें क्या सोर्स यूज़ कर रहे हैं, हम इसमें यूज़ कर रहे हैं थायामीन हाइड्रोक्लोराइड और थायामीन मोनोनाइट्रेट, इनका हम यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर अमाउंट क्या रहेगा, अमाउंट यहाँ पर ये रहेगा आपका, अमाउंट आपका रहेगा वन एम जी से वन पॉइंट फाइव एम जी, ठीक है। उसके बाद में देखो विटामिन ए के लिए यहाँ पर रह गया, तो विटामिन ए के लिए अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या यूज़ कर रहे हैं, रेटिनाइल एसीटेट और रेटिनाइल पाल्मिटे, पाल्मिटेट का यूज़ कर रहे हैं। और यहाँ पर वही यूनिट दिया गया है 500 माइक्रोग्राम रेटिनाइल इक्विवेलेंट से 750 माइक्रोग्राम रेटिनाइल इक्विवेलेंट। फिर उसके बाद में यहाँ पर राइबोफ्लेविन, विटामिन बी टू की अगर बात करते हैं तो राइबोफ्लेविन, राइबोफ्लेविन 5 और फास्फेट सोडियम, इसको हम एज अ सोर्स यहाँ पर यूज़ करते हैं। और यहाँ पर अमाउंट जो रहेगा 1.25 mg से 1.75 mg होगा। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं नियासिन की, जिसको विटामिन बी थ्री बोलते हैं, जिसकी कमी से हमने देखा था पेलाग्रा डिजीज हो जाता है। और यहाँ पर हम इसका सोर्स जो यूज़ करते हैं निकोटिनामाइड और इसको यहाँ पर निकोटिनिक एसिड, ये कुछ हम यहाँ पर ऐड करते हैं, ठीक है। अमाउंट हम कितना ऐड करेंगे वो हमारा यहाँ पर होगा 12.5 mg से 20 mg पर केजी हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं, ये बात याद रखना। फिर यहाँ पर आप देखोगे पायरिडॉक्सिन अगर हम बात करें जिसको विटामिन बी सिक्स बोलते हैं, तो यहाँ पर पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड का हम यूज़ करेंगे एज अ सोर्स, और हम यहाँ पर 1.5 mg से 2.5 mg यहाँ पर अमाउंट हम यूज़ करेंगे, ठीक है। तो I hope आपको ये भी चीज़ें समझ में आई। तो यहाँ पर हम डायरेक्टली किसी भी विटामिन को ऐसे नहीं डाल सकते हैं, हम उसको यहाँ पर किसी कॉम्प्लेक्स फॉर्म में यहाँ पर ऐड करते हैं, ठीक है। तो ये सारे सोर्सेस हो गए, जिंक सल्फेट हो गया, इसके अलावा आप देखोगे थायामीन वगैरह हो गया, इसके साथ में हम यहाँ पर करते हैं। फिर देखो यहाँ पर ये आता है कि मैदा की अगर हम बात करते हैं तो मैदा when fortified shall contain added iron, तो वहाँ पर हम आयरन, फॉलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व वगैरह ऐड करते हैं। तो थोड़ा सा ये लास्ट बचा हुआ है, इसको हम देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर हम आयरन ऐड कर रहे हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा बस अमाउंट का ध्यान रखना, बाकी लगभग चीज़ें सेम है। हो सकता है यहाँ से अगर पूछा जाए तो आपको छोड़ना नहीं है चीज़ें। यहाँ पर भी हम आयरन को कौन से सोर्स में यूज़ कर रहे हैं, फेरस सिट्रेट और फेरस लैक्टेट, फेरस सल्फेट, इसके बाद फेरिक फास्फो पायरोफॉस्फेट हो गया, इलेक्ट्रोलिटिक हो गया, आयरन हो गया, इलेक्ट्रोलिटिक आयरन हो गया, फेरस फ्यूमरेट हो गया, फेरस बिस ग्लाइसिनेट हो गया, ठीक है। अमाउंट क्या हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर 28 mg से 42.5 mg हम यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद में यहाँ पर अगर हम बात करते हैं sodium iron third ethylene diamine tetra acetate trihydrate को भी हम यूज़ कर सकते हैं। अमाउंट क्या यूज़ करेंगे, 14 mg से 21.5 mg। फिर यहाँ पर फोलिक एसिड है, तो फोलिक एसिड में हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पर 75 माइक्रोग्राम से 125 माइक्रोग्राम, पीछे वाला और इसका डेटा लगभग सेम है तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है नहीं। विटामिन बी ट्वेल्व की बात करें तो साइनो साइनोकोबालामाइन और यहाँ पर हाइड्रोकोबालामाइन, जहाँ पर भी साइनोकोबालामाइन हाइड्रोकोबालामाइन आएगा लगभग शायद इस ये सेम है अमाउंट, तो 0.75 माइक्रोग्राम से 1.25 माइक्रोग्राम किसमें हम यूज़ कर रहे हैं, पर केजी के हिसाब से यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो I hope अभी तक जितनी चीज़ें हमने ये समझी, इस लास्ट में ये डेटा है, इसको आपको याद करना ही करना पड़ेगा, इसके लिए कोई ऑप्शन नहीं है, समझने का कोई ऑप्शन है नहीं। थोड़ा बहुत आप नाम से जान सकते हो, जैसे आयरन है तो यहाँ पर कोई ना कोई फेरस का ही कोई फॉर्म हम यूज़ करेंगे, तो इससे आप थोड़ा बहुत क्वेश्चंस को एलिमिनेट करके आप अपना आंसर करेक्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में देखो यहाँ पर फोर्टिफाइड राइस की अगर हम बात करते हैं तो राइस जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। सबसे ज़्यादा आप देखोगे कि जैसे एफसीआई है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, वो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के थ्रू बहुत ज़्यादा क्या होता है, फोर्टिफाइड राइस जो है वो आज हमारे कंट्री में देखा जाता है, डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ठीक है। तो बहुत सारी राशन की शॉप होती है, जब आप गांव एरिया में रहते हो बहुत सारे लोगों को राशन वगैरह मिलता है, उसमें जो भी चावल आपको मिलता है वो क्या होता है, फोर्टिफाइड राइस होता है। साथ ही साथ वो फोर्टिफाइड राइस आता कहाँ से, वो आता है एफसीआई से, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ठीक है। अब उसको लेकर के स्टैंडर्ड्स ये FSSAI डिसाइड करता है, बट एफसीआई क्या करता है, इसको फोर्टिफाई करता है, उसके बाद में उसको डिलीवर करता है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पे, और वहां से राशन की शॉप से लोगों के घरों तक चीजें पहुंचती हैं। तो पूरा का पूरा एक सिस्टम काम करता है। फोर्टिफाइड राइस की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो राइस में देखो अगर देखें तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, आयरन का फोर्टिफिकेशन करते हैं, फॉलिक एसिड का करते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व का यहाँ पर हम फोर्टिफिकेशन करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर भी वही बात है, न्यूट्रिएंट की बात कर रहे हैं, उसके बाद में लेवल ऑफ फोर्टिफिकेशन पर केजी बात कर रहे हैं। आयरन को हम किस फॉर्म में ऐड करेंगे, यहाँ पर हम आयरन को देखो ये थोड़ा सा याद रखना है, फेरिक पायरोफॉस्फेट के फॉर्म में यहाँ पर ऐड करेंगे। अमाउंट क्या होगा, अमाउंट होगा 28 mg से 42.5 mg। उसके बाद में इसके साथ ही साथ यहाँ पर हम sodium iron ethylene diamine tetra acetate trihydrate के फॉर्म में भी हम ऐड कर सकते हैं, जिसका अमाउंट कितना होगा, 14 mg से 21.2 mg होगा, ठीक है। फोलिक एसिड यहाँ पर फोलिक एसिड के फॉर्म में ही हम ऐड करेंगे, इसको 75 माइक्रोग्राम से 125 माइक्रोग्राम तक हम ऐड कर सकते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर साइनाकोबालामाइन साथ ही साथ हाइड्रोक्सी कोबालामाइन का हम यूज करेंगे एज अ सोर्स, और यहाँ पर अमाउंट जो है 0.75 माइक्रोग्राम से 1.25 माइक्रोग्राम हम यहाँ पर ऐड करेंगे, ठीक है। तो ये राइस के लिए हो गया, तो एटलीस्ट राइस के लिए तो याद ही रखना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। फिर देखो यहाँ पर हम बात करते हैं, इसके अलावा FSSAI ये बोलता है इसके अलावा राइस को और कुछ तरीके से भी यहाँ पर फोर्टिफाई किया जा सकता है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे आता है जिंक के साथ में जिंक ऑक्साइड का हम यूज करेंगे एज अ सोर्स, पर केजी यहाँ पर भी है 10 mg से 15 mg अमाउंट हमें यूज करना है। विटामिन ए का अगर हमें करना है तो रेटिनाइल पाल्मिटेट का साथ में हम कर सकते हैं, तो 500 माइक्रोग्राम रेटिनाल इक्विवेलेंट से 750 माइक्रोग्राम रेटिनाल इक्विवेलेंट अमाउंट हम यूज करेंगे।
थायामीन विटामिन बी वन की बात करें तो यहाँ पर थायामीन हाइड्रोक्सीक्लोराइड और साथ ही साथ थायामीन मोनोनाइट्रेट का हम यूज करेंगे। अमाउंट कितना होगा यहाँ पर, वन वन एम जी से वन पॉइंट फाइव एम जी हम यहाँ पर यूज करेंगे। राइबोफ्लेविन की अगर हम बात करते हैं, विटामिन बी टू की बात करते हैं तो राइबोफ्लेविन के फॉर्म में या फिर राइबोफ्लेविन फाइव के फॉर्म में फॉस्फेट सोडियम के फॉर्म में हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। अमाउंट क्या रहेगा यहाँ पर, 1.25 mg से 1.75 mg पर किलोग्राम होगा, ठीक है। नियासिन की बात करें विटामिन बी थ्री तो निकोटिनामाइड और निकोटिनिक एसिड ये कुछ सोर्सेस होते हैं। अमाउंट कितना होगा, 12.5 mg से 20 mg यहाँ पर होगा। फिर अगर हम बात करते हैं पायरिडॉक्सिन की बात करते हैं तो यहाँ पर विटामिन बी सिक्स इसको हम पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड के फॉर्म में हम यहाँ पर ऐड करेंगे और यहाँ पर इसका अमाउंट कितना होगा, 1.5 mg से टू, 2.5 mg यहाँ पर हम यूज करेंगे पर केजी, ठीक है। तो यहाँ पर एडिशनली हम राइस को इन सब तरीकों से भी यहाँ पर फोर्टिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो देखो आज हमने जितने भी स्टेपल फूड होते हैं तो लास्ट का जो डेटा था आपके लिए कुछ ज़्यादा एंटरटेनिंग नहीं था क्योंकि यहाँ पे कुछ ऐसा था नहीं समझाने लायक, but exam point of view से आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो आई होप आपने ये डेटा जो है वो देख लिया होगा। आप अपनी कॉपी में जरूर नोट डाउन कर लेना। फोर्टिफिकेशन आज के टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, not only for food safety officer exam. आप देखो कि बहुत सारे ऐसे एग्जाम्स होते हैं फूड से रिलेटेड या फिर इवन यूपीएससी वगैरह में भी यहाँ से क्वेश्चंस पूछते, पूछे जाते हैं, ठीक है। तो फोर्टिफिकेशन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है as per exam point of view. Food safety officer का कोई भी एग्जाम हो, स्टेट का, सेंट्रल का, कहीं का, तो इसको आप बहुत अच्छे से पढ़ना। स्पेशली जब आप सेंट्रल FSO में एग्जाम प्रिपरेशन कर रहे हो, उनका फेवरेट है यहाँ से क्वेश्चन पूछना। स्टेट FSO में तो कभी हो सकता ना पूछे, बट सेंट्रल FSO में पक्का आता ही आता है क्वेश्चन, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए फोर्टिफिकेशन। तो आई होप ये क्लास आपको अच्छी लगी होगी। थोड़ा बहुत लास्ट में हो सकता है आपको आ, अच्छा ना लगा हो क्योंकि डेटा वहाँ पे कुछ समझाने लायक नहीं था। तो तब तक के लिए thank you, have a nice day, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।